ipc के सेक्शन 39 के बारे में ये बताता हूँ कब मानेंगे कि किसी व्यक्ति ने कोई कार्य जानबूझकर किया है। तो पहला, आप जिन साधनों से कोई नतीजा निकालना चाहते थे और आपने उसी साधन का इस्तेमाल करा है तो यह माना जाएगा कि आपने जानबूझकर कोई इफेक्ट कॉज करा है। और अगर आप, दूसरा रीज़न है कि भैया अगर आपने कोई साधन का इस्तेमाल करा है, ठीक है, और आपको ये, आपकी सोच ये नहीं था, आप ये नहीं चाहते थे कि इतना बड़ा इफेक्ट कॉज होता है, बट आपको ये पता था कि उससे इतना बड़ा इफेक्ट कॉज हो सकता है, तो यह माना जाएगा कि आपने जानबूझकर करा है। मतलब पहला तो ये था कि भैया आपने किसी को मारने के लिए मान लो कोई चाकू का इस्तेमाल करा, ठीक है, तो आपने, आपको चाहते भी थे कि आप चाकू का ही इस्तेमाल करो, वो एक्सीडेंटली चाकू नहीं लगा उसके, आप चाहते भी थे कि वो चाकू का इस्तेमाल करो, तो यह माना जाएगा आपने जानबूझ करा। दूसरा, आपने किसी को चाकू मारा, ठीक है, अब आपने सोचा था, आप, आपको इतना, आपकी सोच ये नहीं थी कि उसको इतना ज़्यादा लग जाए, इतना ज़्यादा चोट लग जाए, इतना ज़्यादा गहरा घाव हो जाए, लेकिन आपके, उस, आपको पता थी ये बात कि आपको नॉलेज थी कि हाँ उसको अगर मैं चक्कू मारूंगा तो उसको इतना ज़्यादा कट हो सकता है, इतना ज़्यादा उसको ब्लीडिंग हो सकती है, वो मर भी सकता है, तो यह माना जाएगा कि आपने जानबूझकर ये इफेक्ट कॉज करा है। इसी के सेक्शन 39 का एक एग्जांपल लेते हैं। मान लो कोई व्यक्ति है ए, और वो यह चाहता है कि भैया आप उसको चोरी करने का इंटेंशन है, उसको सिर्फ चोरी करनी है कि भैया एक कस्बे में जाके मैं चोरी करूं, तो वो कस्बे में ना आग लगा देता है थोड़ी सी, ठीक है, अब आग लग जाती है उससे, अब उस आदमी को आ, वो चोरी कर लेता है, ठीक है, अब उसमें कोई आदमी मर जाता है उस कस्बे में। अब उस आदमी को ये नहीं कहा जाएगा कि उसने उसको जानबूझ के नहीं मारा, उसने उसको जानबूझ के मारा है। क्यों? क्योंकि उसको ये बात की नॉलेज थी, उसको ये बात की पता थी कि भैया अगर मैं आग लगाऊंगा तो किसी व्यक्ति की जान भी जा सकती है, तो उसमें उसको पूरा प्रॉपर, उसको पूरी नॉलेज थी कि भैया उसमें किसी की जान भी जा सकती है, तो यह माना जाएगा कि उसने इफेक्ट जानबूझकर करा, चाहे उसकी कोई मंशा नहीं थी कि भैया कोई जान से मरे, उसमें किसी की डेथ हो, उसने यह सोचकर नहीं लगाई थी कि भैया उसमें मर जाएगा, उसने सिर्फ चोरी के पर्पज से लगाया था, चाहे उसकी इंटेंशन चोरी की थी, लेकिन उसमें कोई मर गया तो वह भी यही माना जाएगा कि उसने जानबूझकर मारा है, क्योंकि उसको ये पता था आग लगाने से किसी की मृत्यु भी हो सकती है।